अब सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल या रखिले स्क्लासेस फॉर यू में आज हम डिसक्स कर रहे हैं हाफ यरली एक्जामनेशन 2017-18 का पेपर है इंग्लिस का क्लास 9 का 2017 का पिछले साल का इसमें आपका अंसीन पेसेज पहला क्वेश्चन सेक्षन ने यह रहा उसके बाद में आप वीडियो पॉस करके इसकी इंसोट लेकर इसको आराम से पढ़ सकते हैं देख सकते हैं इसके जो अनांसर्ट क्वेश्चन से हैं वो नीचे लिखे हुए हैं वो आप देख सकते हैं यह रहा है वो क्वेश्चन वीडियो पॉस कर ले आपको और वहां प ले सकते हैं पॉस करके पढ़ सकते हैं फिर आगे देखते हैं इसका next यह है question इसमें one two three four five six seven questions है seven के ए और बी पार्ट है यह last year का paper है आपका इसके बाद हम बात करते हैं second question की तो second question भी आप का अंसीन है इसका next page देखते हैं इसके बाद में आपका question है इसके यह रहे questions इन questions का जिस student ने भेजा है उसने इस पर कुछ लिख भी रखा है less more इस थार्ड question है आपका imagine करना आपको और imagine करके आपको लिखना है यह है आपका इसके बाद आदे नेक्स्ट या फिर आप यह वार ले आप कर सकते हैं फॉर्थ question नेक्स्ट पेज को देखते हैं यहाँ पर उसमें और में option है इसमें debate लिखना है बाद भी बाद जो होता है कि मैं कुछ कुछ बोलों आप कुछ प्रोज बोलों मतलों मैं अच्छा बोलूं और कोई बुरा बोले और उस चीज को हमें लिखना है टीवी इस एडवेंट एडवांटेज तो उसके बारे में लिखना है उसके बाद फिर्थ question है इसेल्स में सोरेस अंस एक उसके बाद में सूरेस और शेल्समेंट एक में उसके बाद में सूरेस और स्हाव ईस सेल्समेंटD के बीच में leans प्रिसक्सिंस ही आपका grammar का गया इसमें fill in the blanks correct form के बरना है 7th में आपको suitable model है उसको use करना है ऐसे 8th question है आपका फिर 9th question है और फिर 10th question है opposite word लिखना है आपको different same active का deactive उसके बाद आपका right synonyms similar words लिखना है finish का end हो सकता है buy का purchase next देख लेते है आपका 11th question है write one word for the group of word given in below a place of worship for muslim father and mother parents इसके वर 12th question है इसमें आपको बताना है वर्व कौन सा है underline करना आपको words को 13th question है आपका फिरा जटते है 14th question है इसके बाद में 15th question है आपका इसमें 18th question है इसमें 18th question है इस 17th question है and 16th, 17th और यह रहा आपका 18th question last answer of any two question in about 30 words उसके बाद में आपका यह paper खतम हो जाता है इस paper के end में आपको छोटे छोटे आइकन्स मिल जाएंगे जन पर आप क्लिक करके डारेक्ट प्ले लिस्ट तक पहुंच सकते हैं और वीडियो देख सकते हैं तो उन आइकन्स को आप देख सकते हैं अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें share करें अपने दोस्तों को बोले सब्सक्राइब करें चैनल को टाकि उनकी भी अलप हो सके अपने क्लास सोचल मेडिया पर share करें थैंक्स फर वासिंग इस वीडियो आप आप आप